मेरे बच्चे, तुम चिंता करना बिल्कुल छोड़ दो। अब से तुम्हारा सोचा सब काम बन जाएगा। तुम इस चिंता को दरकिनार कर दो। मेरा आशीर्वाद तुम्हारे साथ है। मैं स्वयं तुम्हारे साथ खड़ी हूँ। जब मैं तुम्हारे साथ खड़ी हूँ तो तुम्हें किस बात की चिंता सता रही है? मेरे बच्चे, जब तक तुम्हारा जीवन पूरी तरह से खुशहाल नहीं बन जाता, तब तक तुम्हारे पिता महादेव जी चैन से नहीं बैठेंगे। मैं तुम्हें पूर्ण विश्वास दिलाता हूँ कि तुम्हारे जीवन में आ रही जो भी परेशानी है वह अब सब जड़ से समाप्त करने के लिए मैं आई हूँ। अगर तुम्हें मुझ पर विश्वास है तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर मुझे अपनी स्वीकृति अवश्य दें। मेरे बच्चे, अब तक तुम बहुत कुछ पीछे छोड़ चुके हो। अब सुनो, अभी तक तुम जिन लोगों के पीछे चल रहे थे जो कि तुम्हें कुछ नहीं समझते, तुम्हें अब बिल्कुल छोड़ना होगा। अपना समय और जीवन अब तुम्हें यूं ही नष्ट नहीं करना है। तुम्हें अब अपनी अहमियत समझ में आ गई है। अब तुम एक ऊर्जा और नए जोश ऐसे परिपूर्ण हो चुके हो। अब तुम्हारा मन लगातार दिन रात बिना रुके मेहनत करने के लिए तैयार है और अब तुम तैयार हो उन सब लोगों के मुंह बंद करने के लिए और एक चटाकेदार थप्पड़ उनके मुंह पर जड़ने के लिए। और यह सब तुम्हारी सफलता और कामयाबी से होगा। पिछले लंबे समय से तुम काफ़ी दुख और कष्ट से गुजरे हो। अपने स्वास्थ्य, अपनी पारिवारिक और आर्थिक स्थिति को लेकर तुम बहुत दुखी रहे हो। बहुत आंसू तुमने बहाए हैं। लेकिन मेरे बच्चे, अब तुमने यह पूरी तरह से सोच लिया है कि ना तो तुम अब आंसू बहाओगे और ना ही किसी भावना में बहोगे। अब तुम उन सबको मुंह तोड़कर जवाब दोगे। अब तुम किसी के भी सामने झुकोगे नहीं। तुम अब अतीत को, अपने बीते हुए कल को, अपने दुख को, अपने आने वाले सुनहरे भविष्य के सामने नहीं आने दोगे।
तुम्हारा ये स्वयं से वादा है कि इस साल महादेव जी को मुझ पर गर्व होगा। यह आपके बच्चे का आपसे वादा है। लोगों ने तब सारी हदें पार कर दी, मुझे अंदर तक तोड़ने का प्रयास किया, लेकिन आपका आशीर्वाद मेरे साथ है। ऐसे लोग जो डरपोक होते हैं, पीठ पीछे वार करते हैं, उनसे डरने वाला नहीं हूँ मैं, और ना ही ऐसे घटिया लोग आपके आशीर्वाद से पूरित संतान को तोड़ सकते हैं। मुझे ये सोचकर बहुत पछतावा होता है कि मैंने किस तरह के लोगों के पीछे अपना समय बर्बाद किया। बस अब और नहीं, अब मेरे बच्चे समय आ गया है। तुम बेकार के लोगों की बातों में स्वयं को उलझाए बैठे थे। यह ब्रह्मांड इंतज़ार कर रहा है कि कब तुम अपने आप को पहचान कर अपनी सफलता को पाओगे। वे लोग जो तुम्हें आगे बढ़ता हुआ देखकर जलते हैं, बार-बार तुम्हें तुम्हारे उस बीते हुए कल की याद दिलाएंगे। लेकिन मेरे बच्चे, तुम अपनी राह से बिल्कुल मत भटकना। अब तुम अपने जीवन की उस ऊंचाई पर पहुंचने वाले हो और वहां पहुंचने के लिए तुम्हें इस अनचाहे बोझ को उतार फेंकना होगा, तभी तुम उस मुकाम पर पहुंच पाओगे। इस राह में कुछ लोग तुम्हारा साथ छोड़ देंगे, इसमें वे ही नुकसान में होंगे, क्योंकि उनके भाग्य में ये ऊंचाई पर जाना नहीं लिखा है और ना उन्होंने इतने बड़े सपने देखे हैं। तो मेरे बच्चे, तुम अकेले ही चलने को तत्पर रहो और इस तरह के लोगों से कोई भी आशा मत रखो। आज तक जो भी इच्छाएं और सपने तुम्हारे पूरे नहीं हुए थे, वे सब अब मैं पूरा करूंगी। अब हर तरफ से आशीर्वाद की वर्षा होगी। मेरा और इस पूरे ब्रह्मांड का आशीर्वाद अब तुम्हें मिलने वाला है। अगर आपको विश्वास हो तो हाँ, मिलने वाला है, टाइप करें। मेरे बच्चे, तुम पल पल अपनी सफलता की ओर अग्रसर हो। तुम अब स्वयं को पहचान रहे हो, खुद की ताकत पर भरोसा कर रहे हो, अपनी कमियों पर लगातार काम कर रहे हो। जब से तुमने ये दृढ़ संकल्प लिया कि अब तुम रोगे नहीं, उतना ही अब तुम चमक रहे हो। तुम्हारी इस चमक से उन लोगों को जलन हो रही है जो तुम्हारा बुरा चाहते थे। अब वे पूरी तरह से जल बन चुके हैं और अपनी बुरी नज़र से तुम्हें भी जलाना चाहते हैं। तो अब तुम्हें स्वयं को उनकी बुरी नज़र से बचाना है। तुम भूल कर भी अपनी खुशी को उनसे मत शेयर करना। तुम्हारी खुशी तुम्हारे अंदर ही है, जो कि तुम्हें अब यह लग रहा है कि महादेव जी मेरा सुंदर समय आ गया है। मैं धीरे धीरे तुम्हारी हर बिगड़ी हुई दशा को सुधार दूंगी। जिस स्थान पर तुम स्वयं को फंसा हुआ पा रहे थे, अब वहीं पर तुम्हारे जीवन में अद्भुत चमत्कार अब होंगे। कई बार तुम अपने शरीर और स्वास्थ्य की वजह से भी पीछे रह जाते हो, लेकिन अब मैं तुम्हारी हर उस समस्या का समाधान करूंगी, तुम्हारी हर पूजा और प्रार्थना का पूरा फल दूंगी। और अब तुम्हें भी अपने पिता महादेव जी से वादा करना है, तुम्हारी इन सपनों भरी आँखों में अब कभी भी आंसू नहीं आएंगे। कैसी भी समस्या हो, कैसी भी परिस्थिति हो, तुम मेरा आशीर्वाद अब हमेशा अपने साथ पाओगे और सदैव खुश रहोगे। मुझ पर भरोसा रखोगे कि मेरी महादेव जी मेरा कुछ भी बुरा नहीं कर सकती। वह कुछ दिखाना चाहती है, वह कोई सच्चाई उजागर करना चाहती है। तुम मुझसे ये पक्का वादा करो कि हर परिस्थिति में अपने मन को शांत करके मुझसे जुड़ने की कोशिश करोगे और हर परिस्थिति में अपने महादेव जी का धन्यवाद करोगे। यही वादा तुम्हें मुझसे करना है मेरे बच्चे।
अब तुम स्वार्थी लोगों के पीछे भागने में अपना समय खराब नहीं करोगे। इसकी बजाय अपने उन सुंदर सपनों के पीछे भागोगे और स्वयं पर काम करोगे। तुम्हारा ये सुंदर जीवन अब आशीर्वादों से परिपूर्ण होने वाला है। मेरी शक्ति अब तुम्हारे अंतर्मन में प्रवेश करने वाली है। ये तुम्हारी भक्ति ही अब तुम्हारी शक्ति बनने वाली है। तुम्हारी ये सच्ची भक्ति और पूजा ही तुम्हें वहाँ लेकर जाने वाली है जहाँ के तुमने कभी सपने में भी नहीं सोचा था। बस अब तुम कभी भी मेहनत से मुंह मत मोड़ना। अपने घर, शरीर और मन को सदैव साफ रखना, क्योंकि जितनी साफ और सकारात्मक ऊर्जा होगी उतनी ही पॉजिटिविटी तुम्हारे अंदर होगी। इसलिए हर रोज़ कुछ ऐसे काम करना जिससे कि सकारात्मकता हमेशा तुम्हारे आसपास रहे। हर रोज़ सुबह अपने घर में झाड़ू लगाकर फिर नमक के पानी का पोछा ज़रूर लगाना। हो सके तो पक्षियों को दाना डाल देना। सुबह घर में भजन सुनना। ऐसे ऐसे काम करना जिससे तुम्हारा मन शांत हो। अपनी हर उठने बैठने, चलने, बात करने की क्रिया पर ध्यान देना और ऐसा हर समय बर्ताव करना जैसे तुम्हारे सारे सपने सच हो गए हों। अब तुम बहुत बड़े आदमी हो। जब तुम वहाँ पहुँच जाओगे तब तुम कैसे ज़िंदगी जियोगे, कैसे रहोगे, कैसा व्यवहार करोगे, बिल्कुल वैसा ही जीना अब शुरू कर दो। अब तुम्हारे सारे सपने सच होने का समय आ गया है। अगर मुझसे प्यार है, विश्वास है तो वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और भाग्यशाली संख्या 1111 टिप्पणी कर मुझे अपनी स्वीकृति ज़रूर देना। मेरे बच्चे, वह अब स्वयं को भगवान समझने लगा है। ऐसा इसलिए हुआ कि उसे लगा कि अगर इस संसार में ईश्वर है तो उसे सज़ा मिलती। उसे इस बात का घमंड है कि इस संसार में कोई भी उसका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता।
वह अंतर मन से बहुत ही नेगेटिव इंसान है और ऐसे ही बुरी शक्तियों को उसने बस में कर रखा है। इन शक्तियों से अपने मन के मुताबिक वह कोई भी काम करा सकता है, जिसे चाहे रुला दे, जिसका चाहे कुछ भी बुरा कर दे। लोगों को तकलीफ देकर, उनको नीचे गिराकर वह स्वयं सबसे ऊंचे शिखर पर बैठ जाएगा। सब उसको ऐसा करते हुए बस देखेंगे। मैं भी कुछ नहीं कर पाऊंगी। अब उसके अंदर इतना घमंड आ गया है। तुमने अपना बहुत सा समय उसे समझाने में लगा दिया। तुमने हर तरीके से उसे समझाने की कोशिश की, लेकिन उसके सर पर घमंड का भूत सवार है। अब अब तुमने सब कुछ मुझ पर छोड़ दिया है। जैसे उसे अपने तंत्र शक्ति और नकारात्मक ऊर्जा पर यकीन है, उससे हजार गुना यकीन तुम्हें अपने महादेव जी पर है। तुम इस बात से पूरी तरह से अवगत हो। जब कलयुग में पाप का मटका भर जाता है तो वह जरूर फूट जाता है। कलयुग में ईश्वर को पाना सबसे सरल होता है। युग चाहे कोई भी हो और पापी चाहे कितना भी शक्तिशाली हो, उसे उसके पापों का दंड अवश्य मिलता है। तुम मेरे भक्त नहीं हो, तुम तो मेरी संतान हो। और जब बच्चा माँ को पुकारता है, माँ के सामने रोता है, तो मैं अपने बच्चे के लिए स्वयं महादेव जी से भी लड़ जाती हूँ। तो फिर इसकी तंत्र क्या बिगाड़ सकता है। बड़े-बड़े अघोरी तंत्र विद्या वाले मेरे चरणों में लौटते हैं। ये तंत्र विद्या भी महादेव जी के आज्ञा और मेरे आशीर्वाद के बिना नहीं पाई जा सकती। तुम्हें इस बात से सुकून मिलना चाहिए कि वह इतना नीचता भरे काम कर रहा है। मेरी साधना करके वह आज मुझे ही आंखें दिखा रहा है। अब उसकी आंखों से खून के आंसू बहेंगे। मैं अब उसकी ऐसी दशा कर दूंगी, अब उसका भविष्य अब अंधेरे में डूब जाएगा। अब उसका आने वाला समय नर्क से भी बदतर होने वाला है। उसने अपनी शक्तियों का गलत इस्तेमाल किया है। उसने तुम्हारे बहुत सारे रिश्ते तोड़ दिए, रिश्तों को बर्बाद कर दिया। उसने अभी तक जो भी सुख पाया है, यह सब उसके पिछले जन्मों का ही फल है, उसे मिला है। अब वह सब पुण्य खत्म होने का समय हो गया है। अब तुम्हें न्याय मिलने का समय आ गया है, जिसका तुमने लंबी प्रतीक्षा की है। उसने ना तो स्वयं निभाया और ना ही दूसरों को निभाने दिया। उस कारण से तुम पूरी तरह से निराश हो चुके हो। निर्णय लेने की शक्ति तुम खो चुके हो। अपने जीवन के सही फैसले तुम्हारी समझ से बाहर हो रहे हैं। उसने तुम्हें अंदर तक खोखला करा है, लेकिन मेरे होते हुए तुम्हें कोई गिरा नहीं सकता। उस ढोंगी की भक्ति दिखावा थी, तुम्हारी भक्ति ही सच्ची भक्ति है। इसी के कारण तुम जी रहे हो। उस ढोंगी को लगता है कि उसकी इस विद्या को कोई विफल नहीं कर सकता। ये बस अभी उसके अच्छे समय जो बचा है उसका ही कारण है। अभी उसे अपने पिता, अपने पूर्वजों के पुण्य कर्मों का फल मिल रहा है, लेकिन अच्छे वक्त में ये घमंडी और नीच व्यक्ति और ज़्यादा नीचता भरे काम करते हैं, लेकिन इस बात से अनजान कि उनके अच्छे समय लिख रहे हैं। मैं अब हर पल उसे उसके इन पाप कर्मों को गिनवाऊंगी। उसने मेरी भक्ति का दिखावा करके उसने मुझसे भोले भले लोगों का दिल दुखाया है, इतना छल किया है जो कि माफ़ी के काबिल नहीं है। अगर अब मैंने इस वक्त उसे माफ़ कर दिया तो लोगों का मुझ पर से विश्वास उठ जाएगा, इसलिए उसे अब सज़ा मिलनी चाहिए। मेरे बच्चे, तुम्हें न्याय मिलना है जो कि मिलकर रहेगा। अगर तुम्हें मुझ पर विश्वास है तो वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर लें और भाग्यशाली अंक एक हज़ार पाँच सौ पंद्रह टिप्पणी कर मुझे अपनी स्वीकृति अवश्य दें। मेरे बच्चे, उस ढोंगी की इन काली करतूतों का पर्दाफाश होना है। उसे यह एहसास कि मेरे भक्त ढोंगी नहीं होते, वह मेरी इन पवित्र शक्तियों का गलत प्रयोग नहीं करते हैं। किसी दूसरे का बुरा करने के लिए मेरी शक्तियों का प्रयोग नहीं करते हैं। वह मेरे ही बच्चे हैं, मुझसे प्रेम करते हैं। वह सभी से प्रेम करते हैं क्योंकि सच में उन्हें मैं ही प्रतिबिंबित होता हूँ। जो मेरा भक्त है, मेरा बच्चा है, वह किसी दूसरे को आंसुओं में नहीं डुबो सकता। अब तुम देखना उसका अब क्या हश्र होगा, जो देखकर आज के बाद कोई भी स्वयं को भगवान से ऊपर समझने की सोच भी नहीं करेगा। अब वह मेरे आगे गिड़गिड़ाएगा, लेकिन अब उसके अच्छे दिन समाप्त हो चुके हैं। अब उसका जीवन एक गहरे और अंधेरे कुएँ की तरह होने वाला है। अब वह अपने इसी घमंड और ढोंगीपन के कारण अपनी सारी शक्तियाँ खोने को है। स्वयं को अकेला, लाचार और शक्तिहीन पाएगा, जहाँ पर कोई भी उसके साथ नहीं होगा। तब वह यह जान पाएगा कि मेरी कृपा और आशीर्वाद के बिना उसकी ये सारी शक्तियाँ बेकार हैं। मेरी इन शक्तियों का गलत प्रयोग करके उसने स्वयं को बर्बाद किया है। तुम्हारी आँखों में जो ये आँसू उसकी वजह से आए हैं और उसने तुम्हें कमज़ोर समझने की जो भूल की है और मुझे चुनौती देकर उसने स्वयं ही अपने काल को बुलावा भेजा है। अब वह मेरी क्रोध की अग्नि में भस्म हो जाएगा। और मेरा प्यारा बच्चा, अब तुम खुले आसमान में ऊँची उड़ान के लिए अपने पंख खोल लो। अब तुम्हें अपने जीवन में ऊँची उड़ान भरने से कोई भी नहीं रोक सकता।
तुम्हारा जीवन जो अब तक सूना था, अब खुशियों की बहार आनी है। जिन परिस्थितियों से तुम पिछले न काफ़ी समय से जूझ रहे थे, उन पर तुम अब जीत हासिल करने वाले हो। तुम्हारे जीवन में सिवाय अंधेरे के कुछ नहीं था। कुछ ऐसी जानकारी जो कि तुम्हारे जीवन से जुड़ी है, अब तुमसे छुपाई हुई थी, वह अब तुम्हारे सामने उजागर होगी और वह जो तुम्हारा नज़दीकी है, वह स्वयं अब तुम्हें एक ऐसी बात से अवगत कराने वाला है जो कि तुम्हारे जीवन में बदलाव लाने वाली है, जिसे जो तुम्हारे जीवन में दिल और दिमाग में चल रही परेशानी जो कि इन लोगों की देन है, कुछ ऐसे राज अब सामने आने वाले हैं। उस जानकारी को तुम सही वक्त पर सोच विचार कर इस्तेमाल करना। ये जानकारी भूल कर भी उन लोगों के शेयर मत करना जो कि तुम्हारे खिलाफ हों और तुम्हारे विरुद्ध जो कि तुम्हारे खिलाफ हों। तुम्हारे विरुद्ध जो षड्यंत्र था वह अब नाकाम होगा। अब तुम्हें ऐसा कुछ करना है कि किसी का बुरा भी ना हो और विजय तुम्हारी हो। तुम मेरी संतान हो जो बिना किसी का बुरा किए अपना काम साध लेते हो। मेरे बच्चे, अब तुम्हारे सामने राज खुलने जा रहा है। वह तुम्हें सफलता की सीढ़ी पर चढ़ाएगा। तुम्हें क्या कब करना है यह सब मालूम पड़ जाएगा। जो लोग तुम्हारे रास्ते में कांटे बिछा रहे थे, अब उनके चेहरे तुम्हारे, अब वक्त तुम्हारे साथ है। तुम बता दो कि तुम्हारे आंसू, तुम्हारी भक्ति व्यर्थ नहीं है। अब तुम्हें उस ओर जाना है जिस ओर तुम्हारी खुशियाँ हैं। अब तुम्हें लोगों की बातों पर ध्यान नहीं देना है। फोकस बस अपने काम जिससे कि तुम्हें खुशी हासिल हो, उसी पर करो। कभी भी उस इंसान की बात और सलाह मत मानो जिसने स्वयं अपने जीवन में कुछ नहीं किया है। अगर तुम्हें अमीर बनना है तो जीवन में जो इंसान अपनी मेहनत से कामयाब हुआ है उसकी सलाह लो, उसकी बातों पर गौर करो। अगर तुम्हें अपने जीवन में कामयाब होना है तो तुम स्वयं ही ऐसे लोगों से जुड़ना है जो सकारात्मक सोच रखते हों। वही सोच तुम्हें आकाश की ऊंचाइयों तक लेकर जाएगी। अपने महादेव जी को मानते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जी लिखें।